पीसीएस मेंस का रिजल्ट घोषित, चार सौ इक्यावन देंगे इंटरव्यू, कुल दो सौ चौवन रिक्त पदों में से 150 के लिए किया जाएगा चयन। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा पीसीएस 2023 की मुख्य परीक्षा का परिणाम शुक्रवार को घोषित कर दिया। 26 से 29 सितंबर तक प्रयागराज एवं लखनऊ में आयोजित मुख्य परीक्षा में कुल छत्तीस सौ अट्ठावन अभ्यर्थी सम्मिलित हुए। पीसीएस 2023 में कुल 20 प्रकार के पदों के लिए उपलब्ध कुल दो सौ चौवन रिक्तियों में से 150 रिक्तियों पर चयन लिखित परीक्षा एवं इंटरव्यू के आधार पर किया जाना है। आयोग के सचिव अशोक कुमार के अनुसार इन पदों, इन 150 पदों के सापेक्ष चार सौ इक्यावन अभ्यर्थियों को साक्षात्कार के लिए सफल घोषित किया गया है। छह प्रकार के 104 पद ऐसे हैं जिन पर चयन केवल लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाना है। ऐसे पदों का परिणाम अंतिम चयन परिणाम के साथ घोषित किया जाएगा। पीसीएस के लिए 14 मई को प्रारंभिक परीक्षा कराई गई थी। इसमें पाँच लाख पैंसठ हज़ार चार सौ उनसठ अभ्यर्थियों में से तीन लाख पैंतालीस हज़ार बाईस अभ्यर्थी शामिल हुए थे। आयोग ने प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम डेढ़ महीने के अंदर जारी कर दिया था। इंटरव्यू की प्रक्रिया पूरी करते हुए अंतिम चयन परिणाम नौ महीने के अंदर चौदह फरवरी से पहले घोषित करने की तैयारी है। साढ़े छः महीने बाद निरस्त किया चयन। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने आयुष होम्योपैथी विभाग के तहत राजकीय होम्योपैथी मेडिकल कॉलेजों के लिए प्रवक्ता कम्युनिटी मेडिसिन के 30 मई को घोषित परिणाम में चयनित गीता जैन का चयन निरस्त कर दिया है। उनके स्थान पर समेकित योग्यता सूची से विष्णु शर्मा के नाम को स्तुति भेजी गई है। पीसीएस 2024 के लिए विज्ञापन जल्द। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जल्द ही सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा पीसीएस वर्ष परीक्षा 2024 के साथ ही प्रवक्ता राजकीय डिग्री कॉलेज आदि परीक्षा का विज्ञापन जारी करने की तैयारी में है। एमटीएस भर्ती 2023 की अंतिम कुंजी जारी।